नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं tata motors stock के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, देखिए यहां पर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है, भयंकर गिरावट देखने को मिल चुकी है। थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ फोर्टी पैसे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। वहीं थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर भी लगातार एक डाउनफॉल स्टॉक में जारी है। देखिए अगर यही गिरावट जारी रहती है तो नीचे की तरफ एक सपोर्ट लेवल है, इस सपोर्ट का आपको पूरा ध्यान रखना है। Three seventy six rupees ninety nine पैसे का सपोर्ट, इस सपोर्ट पर बिल्कुल नज़रें बनाकर चल सकते हैं। एज अ स्टॉप लॉस भी इसको यूज़ करके चलें। अब बात करते हैं यहाँ पर टारगेट्स की। अगर रिकवरी बनती है स्टॉक में तो ऊपर की तरफ देखेंगे नेक्स्ट टारगेट आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस के लिए रहने वाले हैं four twenty five, four fifty rupees तक के लेवल जो हैं वो स्टॉक अचीव करेगा अगर तेज़ी वापस लौट आती है। ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस लेवल है जो कि स्पेशली उन लोगों के लिए है दोस्तों जो कि यहाँ पर एक स्विंग ट्रेड लेना चाहते हैं tata motors stock में। Four thirty nine rupees thirty three पैसे का ही रेजिस्टेंस लेवल है दोस्तों। जब तक स्टॉक इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक नहीं करता कोई भी फ्रेश बाइंग हमें अभी नहीं करनी है। तो tata motors में भी वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी हमें अपनानी है स्पेशली फॉर स्विंग ट्रेडर्स। लेकिन अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो धीरे धीरे एस I P mode में यहाँ पर ऐड करके चल सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में। देखिए लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा मुनाफा ये स्टॉक बना कर देगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में देखेंगे तो गिरावट अभी जारी है। तो सपोर्ट्स का ध्यान रखें, टारगेट्स हमने आपको बता ही दिए हैं दोस्तों। अगर आपके पोर्टफोलियो में tata motors होल्ड है, कंटिन्यू होल्ड करके चल सकते हैं। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चल सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।